Hello students, welcome to Shiv Shankar GK GS. Shiv Shankar GK GS में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का चल रहा था पैरामेडिकल प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए जीके का समान ज्ञान इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, VVI question. Video पूरा देखिएगा और एक एक क्वेश्चन अच्छे से समझिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी शेयर करते रहिएगा।
पहला क्वेश्चन कहता है, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे बसा हुआ था? ऑप्शन ए में दिया है सिंधु नदी, ऑप्शन बी में दिया है रावी नदी, ऑप्शन सी झेलम नदी और ऑप्शन डी चेनाब नदी। तो मोहनजोदड़ो जो है आपका सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? Option A Hindi, option B Sindhi और ऑप्शन सी उर्दू और ऑप्शन डी फारसी। तो मोहनजोदड़ो जो है आपका सिंधी भाषा का शब्द है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि लोथल कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए में गुजरात, ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल, ऑप्शन सी राजस्थान और ऑप्शन डी पंजाब। तो लोथल जो है आपका गुजरात में स्थित है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है प्राचीन इतिहास का निर्माण किया गया। ऑप्शन ए साहित्यिक स्रोतों के आधार पर, ऑप्शन बी विदेशी यात्रियों के विवरण के आधार पर, ऑप्शन सी पुरातात्विक अवशेषों के आधार पर, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी के आधार पर। तो प्राचीन इतिहास का जो निर्माण किया गया था वो साहित्यिक स्रोतों के आधार पर भी किया गया, विदेशी यात्रियों के विवरण पर भी किया गया और पुरातात्विक अवशेषों के आधार पर भी किया गया और यानी सभी में किया गया। तो राइट आंसर आपका उपरोक्त सभी के आधार पर, right answer option number D. उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कालीबंगा भारत के किस राज्य में अवस्थित है? Option A Haryana, option B Punjab, option C Rajasthan और ऑप्शन डी गुजरात। तो कालीबंगा जो है भारत के आपका राजस्थान में राज्य में अवस्थित है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि गंदे पानी का निकासी की समुचित व्यवस्था सर्वप्रथम किस सभ्यता में देखने को मिलती है? ऑप्शन ए सिंधु घाटी सभ्यता, ऑप्शन बी मिस्र सभ्यता, ऑप्शन सी रोमन सभ्यता और ऑप्शन डी चीनी सभ्यता। तो देखिए गंदे पानी की निकासी की समुचित व्यवस्था जो सर्वप्रथम देखा गया वह देखा गया था आपका सिंधु घाटी सभ्यता में देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए।
उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, कालीबंगा किस नदी के किनारे अवस्थित है? Option A Ravi, option B Sindhu, option C Sutlej और ऑप्शन डी सरस्वती। तो कालीबंगा जो है आपका सरस्वती नदी के किनारे अवस्थित है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, सिंधु सभ्यता का बंदरगाह नगर कौन था? Option A Harappa, option B Mohenjodaro और ऑप्शन सी कालीबंगा और ऑप्शन डी लोथल। तो सिंधु सभ्यता का जो बंदरगाह नगर था वो था आपका लोथल। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, सिंधु सभ्यता में नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली है? Option A Mohenjodaro, option B Harappa, option C Kot Diji और ऑप्शन डी रा, राखीगढ़ी। तो सिंधु सभ्यता में नर्तकी की मूर्ति जो मिली है वह आपका मोहनजोदड़ो से मिली है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, सिंधु सभ्यता का किस देश के साथ व्यापारिक संबंध नहीं था? Option A Mesopotamia, option B Iran, option C Afghanistan और ऑप्शन डी चीन। तो सिंधु सभ्यता का जो व्यापारिक संबंध नहीं था वो नहीं था आपका चीन के साथ। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि सिंधु वासियों को प्रमुख देवता कौन थे? Option A Indra, option B Vishnu, option C Pashupati Mahadev और ऑप्शन डी गणेश। सिंधु वासियों के जो प्रमुख देवता थे वो थे आपका Pashupati Mahadev. Right answer option number C. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान मृतकों का टीला के रूप में जाना जाता है? Option A Harappa, option B Chanhudaro और ऑप्शन सी मोहनजोदड़ो और ऑप्शन डी कालीबंगा। तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो मृतकों का टीला के रूप में जाना जाता स्थान है वह स्थान है आपका मोहनजोदड़ो। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल सिंध का बाग कहा जाता है? Option A Mohenjodaro, option B Harappa और ऑप्शन सी लोथल और ऑप्शन डी कालीबंगा। तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो सिंध का बाग जो कहा जाता है, जो स्थल है वह स्थल है आपका Mohenjodaro. Right answer option number A. उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि सिंधु सभ्यता में समाज का स्वरूप था। ऑप्शन ए मातृसत्तात्मक, ऑप्शन बी पितृसत्तात्मक और ऑप्शन सी दोनों और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सिंधु सभ्यता में समाज का जो स्वरूप था वह था आपका मातृसत्तात्मक। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए।
उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, सिंधु घाटी सभ्यता किसके समकालीन नहीं मानी जाती है? ऑप्शन ए चीन की सभ्यता, ऑप्शन बी मिस्र की सभ्यता और ऑप्शन सी मेसोपोटामिया की सभ्यता और ऑप्शन डी क्रीट की सभ्यता। तो सिंधु घाटी जो सभ्यता है वो किन के समकालीन नहीं मानी जाती है? तो वो नहीं माना जाता आपका चीन की सभ्यता के समकालीन नहीं माना जाता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था? ऑप्शन ए आयताकार, ऑप्शन बी वर्गाकार, ऑप्शन सी वृत्ताकार और ऑप्शन डी त्रिभुजाकार। सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल जो था उसका आकार था त्रिभुजाकार आकार था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर D. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, किस सिंधु स्थल में महिला और पुरुष को एक साथ दफनाया गया है? ऑप्शन ए लोथल और ऑप्शन बी सुत कोटरा और ऑप्शन सी रोपड़ और ऑप्शन डी बनवाली। तो किस सिंधु स्थल में महिला पुरुष को एक साथ दफनाया गया था? तो वो रोपड़ में। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? Option A Harappa, option B Mohenjodaro और ऑप्शन सी कालीबंगा और ऑप्शन डी लोथल। तो सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार जो अवशेष प्राप्त हुए थे वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए थे। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी। ऑप्शन ए मोहनजोदड़ो चन्हुदड़ो और ऑप्शन बी हड़प्पा लोथल और ऑप्शन सी हड़प्पा मोहनजोदड़ो और ऑप्शन डी लोथल कालीबंगा। तो सिंधु घाटी सभ्यता की जो जुड़वा राजधानी थी वो था आपका हड़प्पा मोहनजोदड़ो। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद फिर आपका अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले? ऑप्शन ए 1920 ईस्वी में, ऑप्शन बी 1921 ईस्वी में, ऑप्शन सी 1922 ईस्वी में और ऑप्शन डी 1923 में। तो राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष जो मिले थे वो 1922 ईस्वी में मिले थे। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी। तो स्टूडेंट्स ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा।